लोकसभा चुटणी मुद्दे बी एसप औने एसप नू गट बंधन करायो छे मायवत्य अने अखिलेश यादवे सयुगत प्रेस कॉन्फरेंस करी जमा यूपी मा बैठक नी वहचली अंगे फॉर्मिला तैयार करायी होवानू जणाव्यू 24 वश पची सपा बसपा वच्चे फरी लोकसभानी यूपी मा चुटणी यंगे गट बंधन करायो छे त्यारे बी एसप औने एसप चोंतेर बैठक पर साथे चुटणी लड़शे बी एसप एसप आढटत्री साढटत्री सीट परती चुटणी लड़शे अने अन्य बैस सीट जह सहीईओ की पार्टी मा आवता जनावियो के भाजपना राज मां तमाम वर्ग हैरान छे भाजप पे यूपी ने जातिवाद नो प्रदिश बनावियो छे वीजी बाज़ू मायवतिये प्रस कंफरेंस मां जनावियो के चार जान्युआरिये दिल्ली मां फॉर्मिला तयार कराई हती हावे कॉंग्रे जनावियो के गमेटलू गडबंदन थाए भाजपने कोई पक्षरावी नहीं शके फाइनल हो चुका है उत्तर प्रदेश में कुल 80 लोगसभा की सीटे हैं जिसमें से बीस्पी 38 लोगसभा की सीटों पर और एस्पी 38 लोगसभा की सीटों पर मिलकर यह चुनाब लड़ेगी और दो लोगसभा की शीटे हमने अभी एक दो और पार्टियों के लिए छोड़ है इनके इलाबा दो और सेश्वची सीटे अर्थात अमेटिवे राइबरेली ये दोनों लोगसभा की सीटे हमने कांग्रेस पार्टी के साथ बिना कोई गडबंदन किये हुए ही इस पार्टी के लिए छोड़ दिये हैं आज से समाजबादी पार्टी का प्रतेग कार करता इस बात को गांट बांद ले कि आधरनी मायवती जी का सम्मान मेरा सम्मान है और अगर भाजपा का कोई भी नेता आधरनी मायवती जी का अपमान करता है तो समझ लेना कि वो अपमान आधरनी मायवती जी का नहीं बलकि मेर अपमान हुआ है भाजपा के नेताओं ने भगवानों को भी जातियों में बाटना शू कर दिया है अपनी नाकामियां अपनी विफलताओं और असली मुद्दों से जंता का ध्यान हटाने के लिए भाजपा द्वारा देश और प्रदेश में धारिब के पात फैला कर भे और अतंग का बातन में बनाए जा रहा है कि कोई लाज शरम नहीं है अब यह शब्दों का परोग करना मेरे ठीक नहीं है पर यह याद करो उत्तरपदेश के इतिहास में कि मायावती कि सरकार्ती तब विधान सभा के अंदर मुलायम सिंग जी के लोगों ने क्या किया था और आ उन जिनको पता चल गया कि हमारा बैंगो चुका हैं हम जीत नहीं सकते हमारे भिंद्त भख नहीं सकते हैं है से हारे रूवे मन के लोग इकटा होकर अलांस करकर हमको बात घोराने की बात कर रहे हैं Sure he हम तो हिम्मत वाल है हम लगने वाले लोग है जितने लोगों को इकक्ता हो जाओ फिर भी याद रखना तुमको सब को पटकनी देके नीचे गिरा कर दिखाएंगे यही मैं आपको विश्वास के साथ आपको बताना चाहता हुआ